अच्छा, Phonepe एप्लीकेशन से तो यहाँ पे आप लेन देन बहुत करते होगे, किसी को पैसे भेजना है या फिर लेना है या फिर कोई भी बिल पेमेंट करना है, खटाक से Phonepe खोलते हो और फटाक से यहाँ पे आप जो पेमेंट है वो कर देते हो। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर आप Phonepe से घर बैठे instant personal loan ले सकते हैं तो कैसा लगेगा। बिल्कुल सही सुन रहे हैं दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं Phonepe से loan कैसे अप्लाई करते हैं इस वीडियो के अंदर आपको ए टू जेड प्रोसेस बताने वाला हूं। अब देखो, Phonepe एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारे ऐसे लेंडर पार्टनर हैं जो आपको personal loan प्रोवाइड करते हैं और आज के टाइम में जो लोगों को यहाँ पे कहीं से loan नहीं मिल रहा है वो Phonepe के अंदर loan ट्राई कर रहे हैं और यहाँ पे उनको मिल जा रहा है। अब देखो, बहुत सारे लोग यहाँ पे Phonepe के अंदर गलत तरीका से loan अप्लाई कर रहे हैं और यहाँ पे उनका लोन एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जा रहा है। तो सबसे पहले आप ये प्रूफ देख लो कि हमें Phonepe के द्वारा loan मिला है या फिर नहीं मिला है, और फिर आगे की जो बात है वो यहाँ पे हम आगे करेंगे। अच्छा, तो यहाँ पे सबसे पहले आप प्रूफ देख लो। ये जो आप हमारी स्क्रीन पे देख सकते हो Phonepe का एक लेंडर है जो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं हमारा सिविल स्कोर बिल्कुल जीरो है। इस केस में हमें दस हजार रुपए का loan मिला हुआ है। अगर आपका सिबिल थोड़ा भी बढ़िया होता है तो आपको चालीस हजार या अप टू फाइव लाख रुपीस तक का loan इसी Phonepe के लेंडर के माध्यम से मिलने वाला है। तो देखो, Phonepe से कैसे loan अप्लाई करना है ना, आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक वॉच करना और इस वीडियो को देखने के बाद हमारा दावा है कि Phonepe से कैसे loan अप्लाई करना है, कंप्लीट जो प्रोसीजर है वो आप सीख पाओगे। तो अब ज्ञान की बातों को साइड में करते हैं और डायरेक्ट टॉपिक पे आते हैं कि आखिर ये loan अप्लाई कैसे करना है। तो चलिए फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप अपना Phonepe ओपन करना। आज के टाइम में हर एक लोगों के पास Phonepe होगा ही, अगर किसी के पास नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, जाके डाउनलोड कर लेना। और यहाँ पे आप अपना Phonepe के अंदर रजिस्ट्रेशन करके सिंपली Phonepe ओपन करेंगे। तो देखिए, Phonepe आप जैसे ही ओपन करते हैं ना, आप इसको पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने ऐसा बैनर आएगा और एक लड़की आपको 24 कैरेट का गोल्ड लेके खड़ी होगी। तो यहाँ पे हमें गोल्ड नहीं लेना है, don't worry. सबसे ऊपर अगर यहाँ पे आप देखो ना तो Phonepe के अंदर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है instant personal loan up to 10 lakh रुपए। और यहाँ पे ये जो लेंडर आप देख रहे हैं ये Phonepe का ऑफिशियल लेंडर है, इसके थ्रू आपको loan अप्लाई करना है और यहाँ पे आपको मैक्सिमम चांसेस है कि यहाँ से आपको loan मिल जाए। तो देखिए, सिंपली आपको इस बैनर वाले आइकन पे क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे ना, डायरेक्टली आपको गूगल प्ले स्टोर के अंदर रिडायरेक्ट किया जाएगा और यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि आपके सामने ये जो एप्लीकेशन है इसे आप डाउनलोड करिए और यहाँ पे इसके थ्रू आप loan अप्लाई करिए। तो देखिए, Phonepe के अंदर अगर ये एप्लीकेशन है तो बिल्कुल ट्रस्टेड एप्लीकेशन, इस पे आपको भरोसा करके चलना चाहिए। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ये जो एप्लीकेशन इसे इंस्टॉल करना है और सिंपली इसे ओपन करना है। अब देखिए, Phonepe के अंदर ऐसा नहीं है कि यही लेंडर है, Phonepe के अंदर बहुत सारे ऐसे लेंडर हैं। तो यहाँ पे जो सबसे बेस्ट लेंडर है Phonepe के अंदर वो यही है। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, फिर इसे ओपन करना है। अब देखिए, जैसे ही एप्लीकेशन को ओपन करते हैं ना, आपके सामने दोबारा से ऐसा इंटरफेस आएगा। इसमें भी आपको लड़की मोबाइल लेके खड़ी रहती है। तो यहाँ पे आप ये सब चीज देख लेना और उसके बाद आप नीचे आपको दिखाया जाएगा personalised offer, affordable EMI, और क्विक डिसबर्सल, मतलब यहाँ पे कुछ ही मिनटों के अंदर इस एप्लीकेशन के द्वारा पैसे आपके सीधे बैंक अकाउंट में क्रेडिट किए जाते हैं। तो यहाँ पे आपको नीचे गेट स्टार्टेड का एक आइकन दिखाया जाएगा, सिंपली आपको गेट स्टार्टेड वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे ही आप एप्लीकेशन के अंदर पहुंच जाते हैं, सबसे पहले ये आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछते हैं। तो यहाँ पे अपनी मोबाइल नंबर आपको कंप्लीट इंटर करना है और उसको ओटीपी के साथ वेरीफाई करना है। तो इस एप्लीकेशन के अंदर आपका मोबाइल नंबर सक्सेसफुली लिंक हो जाएगा। अब देखिए जैसे ही लिंकिंग वाला प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, सबसे पहले स्टेप के अंदर यहाँ पे आपको अपना कुछ इन्फॉर्मेशन इन्हें बताना होगा। तो फर्स्ट स्टेप के अंदर आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ये आपको ध्यान रखना है कि आपके ये पैन कार्ड से आपका नाम मैच करे, नहीं तो आपका लोन एप्लीकेशन यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। नीचे अगर आप आओगे ना तो यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप बताना है, आप सैलरीड हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो। अच्छा, एक चीज़ का आप यहाँ पे भी ध्यान रखो, आप भले ही कोई कंपनी में जॉब नहीं करते हो लेकिन फिर भी यहाँ पे आपको सैलरीड या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड ही चूज करना है, क्योंकि यहाँ पे जब तक आप इन्हें बढ़ा चढ़ा के बताओगे नहीं, आपको ये लोन देंगे नहीं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। वही नीचे आपको अपनी मंथली इनकम आपको यहाँ पे फिल करना है, फैमिली इनकम आपसे पूछा जाता है, ये भी आपको यहाँ पे फिल करना है। वही अगर आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि जो सैलरी है वो आपको कैसे मिलती है। तो देखिए अगर ऑनलाइन मिलता होगा बैंक अकाउंट के अंदर तो यहाँ पे आप वो सेलेक्ट कर सकते हो, चेक के माध्यम से मिलता है या फिर कैश के माध्यम से मिलता है, जो भी मिलता है यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे और उसके बाद इसको आप यहाँ से नेक्स्ट कर दोगे। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं ना, अब आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाएगा कि आखिर आपको ये कंपनी लोन कितना देगा। तो एक चीज़ अगर आप ध्यान से देखें तो हमारे केस में हमें दस हज़ार रुपये का लोन मिल रहा है और जो ई एम आई अठारह सौ छियालीस रुपये छः मंथ के लिए बन रहा है, तीन परसेंट पर मंथ के हिसाब से यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट लगाया जा रहा है। और वही दोस्तों अगर आपका सिबिल थोड़ा अच्छा होता है तो आप इस चालीस हज़ार या फिर आपको पाँच लाख रुपए तक का भी लोन यहाँ पे बहुत आसानी से मिल सकता है। तो हमें दस हज़ार का मिला है, दस हज़ार से ही संतुष्टि करना होगा, आपको ज़्यादा मिलता है आप ज़्यादा अप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ पे सिंपली आपको अप्लाई नाउ वाले आइकन पे क्लिक करना है। अब जैसे ही अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हो ना, ऊपर आपसे पूछा जाता है आपकी मैरिटियल स्टेटस सिंगल हो या फिर मैरिड हो, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में पढ़ाई कहाँ तक आपने कंप्लीट करी है, फादर्स नेम मदर्स नेम ये आपको फिल करना है। और सबसे नीचे दोस्तों आपसे पूछा जाता है कि आप कहाँ पे रहते हो, मतलब जो घर पे आप रहते हो आपने रेंट पे ले रखा है या आपका खुद का घर है, जो भी होगा यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे, अपना कंप्लीट एड्रेस आपको नीचे फिल करना है और उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अब देखिए जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं ना, अगले स्टेप के अंदर आपसे एक छोटा सा केवाईसी करवाया जाता है और ये आपके आधार कार्ड के थ्रू होता है और ये भी इंस्टेंट होता है। तो ऊपर आपको पेपरलेस ई केवाईसी का ऑप्शन मिलता है, तो इसमें आप अपने आधार कार्ड के थ्रू केवाईसी कर सकते हैं और एक डिजी लॉकर का भी ऑप्शन होता है। आप दोनों में से किसी माध्यम को सेलेक्ट करके अपना केवाईसी यहाँ पे आपको कंप्लीट करना है। अब देखिए केवाईसी के अंदर होगा क्या कि आपके आधार कार्ड से जो जुड़ा नंबर होता है उस पर आपको एक ओटीपी सेंड करते हैं और उसी ओटीपी के माध्यम से आपका आधार वेरीफाई कर लेते हैं और यहाँ पे आपका केवाईसी डन हो जाता है। अब देखिए जैसे ही आप अपना केवाईसी यहाँ पे कंप्लीट करते हैं, अगले स्टेप के अंदर आपसे आपका बैंक डिटेल्स मांगा जाएगा जिसमें भी आपको लोन का पैसा चाहिए। और यहाँ पे जैसे ही आप अपना बैंक डिटेल देंगे, नेक्स्ट करेंगे, एक छोटा सा सेल्फी आपसे लिया जाएगा और डेट सेट आपको ई मैंडेट कंप्लीट करने के बाद जो लोन का पैसा है डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट के अंदर भेज दिया जाएगा। मतलब प्रोसेस सिंपल रहता है, जैसे आप सारे लोन एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई करते हो, सेम एज it is यहाँ पे आपको वैसे ही करना होगा। अच्छा, बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होगा कि अपना ईएमआई हम कहाँ से पे कर सकते हैं। देखिए, ईएमआई अगर आप ई मैंडेट कंप्लीट कर देते हैं तो आपका ईएमआई ऑटोमेटिकली कट जाता है, और अगर आपने अपना ई मैंडेट कंप्लीट नहीं किया है तो Phonepe के अंदर भी आप इस लोन को पे कर सकते हैं, नहीं तो जिस एप्लीकेशन से आपने लोन अप्लाई किया है इसी एप्लीकेशन में आपके लोन की सारी डिटेल्स दिख जाएगी और यहाँ पे भी आप लोन के पैसे को पे कर सकते हैं। मतलब दोनों तरफ से आप पे कर सकते हैं। लेंडर जो है ये Phonepe का लेंडर है और यहाँ पे मनी व्यू एप्लीकेशन है जिसके थ्रू हमने आपको लोन कैसे अप्लाई करना है जो कि Phonepe में दिया गया था, मैंने आपको बताया है। तो हम उम्मीद करते हैं कि Phonepe से कैसे आप लोन अप्लाई कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर हम आपको ए टू जेड जो प्रोसेस है वो बता दिए हैं। अगर आपको अब भी कोई डाउट बच जाता है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। अच्छा, अगर आप Loan Wale Bhaiya को अभी तक देख रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमारे इस चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Take care, have a good day.